हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Jindal Saw लिमिटेड पे। फ्रेंड्स, स्टॉक में आज काफ़ी गिरावट हमें देखने को मिल रही है, करीब सेवन परसेंट तक की गिरावट आज इसमें हमें देखने को मिल गई है। क्या रीज़न है और क्या कुछ अपडेट इसकी निकल के सामने आ रही है, डिटेल से समझेंगे और कौन-कौन से इसके सपोर्ट और टारगेट इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं वो भी हम समझेंगे। वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रहने वाली है आपके लिए अगर आपने इसमें इन्वेस्टमेंट कर रखी है तो। आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, अगर फर्स्ट टाइम चैनल पर विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लो ताकि जब भी मैं जो वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। सबसे पहले तो समझते हैं कि गिरावट हमें क्यों देखने को मिल रही है, क्योंकि देखो इनके जो क्वार्टर फोर के रिजल्ट है वो कल आ गए, वैसे तो ठीक आए हैं बट जितनी उम्मीद की जा रही थी उससे कम आए, जिस वजह से आपको स्टॉक में अच्छी खासी गिरावट यहाँ पे देखने को मिल रही है। अब बात करते हैं हम चार्ट पे। सबसे पहले तो मैं एक बार आपको वीकली चार्ट ओपन करके दिखा देती हूँ। यहाँ पे स्टॉक ने अच्छे खासे रिटर्न दिए हैं, ये आपको नजर आ रहा होगा। लेकिन अब देखो क्या होता है, जब स्टॉक अच्छे रिटर्न दे देता है तो कहीं ना कहीं से करेक्शन आना शुरू होती है, कुछ ना कुछ रीजंस होते हैं। इनके रीजन है क्वार्टर फोर के रिजल्ट, ठीक है। उसके बाद आप सभी को देख मतलब आप मार्केट को देख ही रहे हो कि कंटिन्यू गिरावट है, लेकिन आज थोड़ी पॉजिटिविटी है। मैंने अपनी पिछली वीडियो में बताई भी थी भी मार्केट में कल थोड़ी सी रिकवरी आपको देखने को मिल जाएगी, लेकिन ये मत समझ लेना कि मार्केट पॉजिटिव है, थोड़ी सी फिर से आपको गिरावट देखने को मिल सकती है, क्योंकि बहुत सारे रीजन्स हैं जो मार्केट को अभी गिरा रहे हैं। अब इनके तो मैंने बता दिया क्वार्टरली रिजल्ट की वजह से। और देखो इम्पोर्टेंट क्या है, जब भी कोई अच्छा स्टॉक गिरता है ना वो अपॉर्चुनिटी होती है। अभी ये जो स्टॉक के फंडामेंटल ना बहुत ही अच्छे हैं, R O E R O C E बहुत ही अच्छी हैं दोनों ही, और यहाँ तक कि पी ई वैल्यू भी इंडस्ट्री पी ई से, मतलब स्टॉक की पी ई इंडस्ट्री पी ई से अभी भी कम है। अच्छे रिटर्न आने वाले टाइम में आपको मिलने वाले हैं। अभी पैनिक मत हो, किसी ने हाई प्राइस पे बाई कर लिया, इतना क्यों गिर गया क्यों गिरा, गिरने दो, एक डीप आने दो, डीप आने के बाद बाई करोगे तो अच्छे रिटर्न मिलेंगे। जैसे देखो यहाँ पे मार्केट थी, यहाँ से गिरावट आई, एक डीप आया, यहाँ पे अगर किसी ने बाई किया होगा तो भाई कितने अच्छे उसने रिटर्न लिए होंगे। अब अब ऐसे ही इसे गिरने दो मार्केट को, फिर अच्छे रिटर्न के लिए इसमें इन्वेस्टमेंट जरूर करना। किस लेवल पे आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, देखो ये जो है यहाँ पे दो दो हमारे स्पॉट है, एक ये और एक ये। ये जो जोन है इस जोन में आप थोड़ी बहुत क्वांटिटी ऐड करके रख सकते हो। अगर इसका ब्रेकडाउन कर देता है तो नीचे के लेवल हमें देखने को मिल जाएंगे। सबसे पहला जो स्पॉट है वो है, यहाँ पे मैं आपको दिखा दूं, 529 का, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे सेकंड है, अगर इसका ब्रेकडाउन कर देता है तो ये 463 तक जा सकता है। उम्मीद तो की जा रही है कि भाई ये 463 तक आए, लेकिन आपका क्या कहना, आप भी comment करके बताते रहिए।
तो मेरी तो उम्मीद यही की जा रही है। अगर यहाँ आता है तो कुछ क्वांटिटी आप ऐड कर सकते हो, और अगर इसका ब्रेकडाउन कर देता है तो फिर जो ये लो बनाया था इसने यहाँ पे थ्री हंड्रेड एट्टी के आसपास का, तो यहाँ तक आ सकता है अगर इसका ब्रेकडाउन कर देता है तो। अगर ऊपर के लेवल हमें देखने को मिले तो फिर भाई ये जो इसने हाई बनाया 598 का, इस तक ये जा सकता है। अगर इसका ब्रेकआउट कर देगा तो यहाँ पे आप देखोगे, ए ये देखो कौन सा पैटर्न नज़र आ रहा है आपको। अगर ये इसका ब्रेकआउट कर देगा तो मैंने बताया ना कि यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है, दो दो एक साथ रेजिस्टेंस थे तो गिरावट आपको देखने को मिल गई। तो यहाँ पे अगर ये पैटर्न कंप्लीट होकर इसका ब्रेकआउट देता है तो जितनी ये डेप्थ है इतना ही आपको अपसाइड जाता हुआ नजर आ सकता है। तो आपका क्या कहना है, ये इस पैटर्न का ब्रेकआउट करेगा या फिर यहीं से ही नीचे के लेवल आपको देखने को मिलेंगे? मुझे अभी इसमें थोड़ा सा प्रेशर नजर आ रहा है। आप भी अपने comment साथ के साथ करते रहा करें ताकि दूसरों को भी पता चले कि भाई जिन्होंने इस स्टॉक में इन्वेस्टमेंट कर रखी है उनका क्या मानना है इस स्टॉक के बारे में। तो फ्रेंड्स ये थी मेरे, मेरी एनालाइज। आपका क्या कहना है इस स्टॉक के बारे में comment करके जरूर बताना। और फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं इस वीडियो का motive only for education purpose है। मैं किसी को पर्सनली रिकमेंड नहीं करती हूँ कि आप इस स्टॉक में बाई करो, सेल करो या होल्ड करो।